Hello everyone, hello dear students, welcome to ATP star Kota. मैं जानता हूं यार आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका JEE Main 2022 में जो परफॉर्मेंस वो एक्सपेक्ट कर रहे थे वो एक्सपेक्ट एक्सपेक्टेशन पूरी नहीं हो पाई और जिस कारण आप में से काफ़ी स्टूडेंट इस समय सैड है ना। बार बार दिमाग में आ रहा होगा काश मेरा पेपर अच्छा हो जाता। हो सकता है पेपर खराब होने के बहुत सारे रीज़न हो सकते हैं, हो सकता है जेन्युइनली आपकी तैयारी अच्छी नहीं थी, हो सकता है आपका लक खराब हो गया था, it may be any of the reason. तो अब आपके लिए सही क्या है, क्योंकि आपके दिमाग में बहुत सारे थॉट्स इस समय चल रहे होंगे कि सर jee advanced की तैयारी मैं कर सकता हूं क्या, अगर कट ऑफ क्लियर हो रहा है तो, उसके अलावा क्या मुझे कोई कॉलेज ले लेना चाहिए JEE Main की हेल्प से या किसी और रीजनल एग्जाम जो भी आपने दिया है, या मुझे ड्रॉप करके कोटा आ जाना चाहिए और तैयारी कर लेनी चाहिए, या मुझे सेकंड ड्रॉप लेना चाहिए और तैयारी करनी चाहिए, या मुझे पार्शियल ड्रॉप लेना चाहिए। ये सारे सवालों के जवाब, यानी आज आपको डिसीजन लेने में ये वीडियो, छोटा सा वीडियो आपको बहुत हेल्प करेगा and you will take the right direction and इससे आपका ट्रेजेक्टरी जो है वो लाइफ की बदल जाने वाली है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना है सभी को और कमेंट सेक्शन में सभी को बताना है कि finally what is the decision which you take, है ना। तो देखिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहली चीज that you have to move on from the past. देखिए जो हो गया है वो हो गया है, बीती ताही बिसार दे आगे की सुध ले, या नहीं जो भी रीजन रहा है, चाहे वो लक फैक्टर रहा है या जो भी रीजन रहा है, बहुत बार लाइफ अनफेयर होती है। हर एक चीज हमें लगेगा कि यार ऐसा मेरे साथ क्यों हुआ, मेरे साथ क्यों हुआ। समटाइम्स पता है चीजें कुछ बेहतर के लिए होती हैं जो लॉन्ग टर्म में हमें समझ में आती है, उस समय हमें समझ में कभी भी नहीं आता। ऑलवेज लाइफ में something better happens in general, 99% chance होते हैं। तो इसलिए you have to move on, है ना। तो मूव ऑन कैसे करोगे? जस्ट एक्सेप्ट व्हाट इज. अभी के अभी वीडियो को पॉज करें, लंबी सांस लें, धीरे धीरे छोड़ें, चार सांस के बाद, पांच सांस के बाद वीडियो को दोबारा चालू करें, है ना। एक्सेप्ट करें that it has happened, now you can not change the past, right, but what you can do is you can change the present, है ना। तो इस समय अगर हम सही डिसीजन लेते हैं तो लाइफ की ट्रेजेक्टरी हमेशा के लिए बदल जाती है। मैं भी, मेरे पास भी जब मेरा JEE Main उस समय ए ट्रिपल ई होता था, आ, वैसे मेरा ठीक गया था, मेरे को एन आई टीज उस समय मिल रही थी, पर मेरा ड्रीम था आई I T. I I T पहली बार में नहीं हो रहा था, तो फिर मुझे डिसीजन लेना था यार मैं एन आई टी में जाऊं या मैं आई I T के लिए तैयारी करूं। डर लग रहा था कि यार एक साल की तैयारी करने के बाद क्या होगा, होगा कि नहीं होगा, अगली बार ये भी मिलेगा या नहीं मिलेगा। लेकिन फिर मैंने अपने आप से एक ही सवाल पूछा कि यार अगर मैंने एक चांस खुद को नहीं दिया ना तो मुझे जिंदगी भर रिग्रेट रहेगा कि यार काश मैं एक बार और तैयारी कर लेता, काश मैं अपने सपने में एक बार और फाइट मार लेता। तो मेरे दिमाग में आया कि यार मुझे ये समय अगर मिल जाता है तो मैं अपनी परफॉर्मेंस को बहुत अच्छा कर सकता हूँ। फिर मैं कोटा आया तैयारी करने के लिए और फिर I got into IIT Roorkee. And मेरी तरह और भी हजारों स्टूडेंट्स थे कोटा में जो जिनका आईआईटी में हुआ, राइट। तो point is that you have to move on and now you have to take the decision. अब देखिए, एक कैटेगरी ऑफ स्टूडेंट्स वो हैं जिनका JEE advanced का कट ऑफ तो क्लियर है, लेकिन JEE advanced में उतना कॉन्फिडेंस नहीं है। देखो यार, अगर JEE advanced के लिए कॉन्फिडेंस है तो फिर तो JEE advanced के लिए फाइट मारो एक महीना। अगर कॉन्फिडेंस नहीं है, बस कट ऑफ क्लियर है, तो JEE advanced को एज अ प्रैक्टिस एग्जाम देना जरूर है, लेकिन फिर अगले साल के लिए फाइट मारने के लिए ड्रॉप करके तैयारी करना शुरू कर दो एज सुन एज पॉसिबल, क्योंकि JEE advanced होते होते और उसके बाद तैयारी शुरू करते करते टाइम लग जाएगा और आपका एक महीना एडिशनल वेस्ट हो जाएगा, राइट। तो फिर आप ड्रॉप करके तैयारी कर सकते हो। अब उसके बाद हम अगली बात करते हैं कि भाई कॉलेज ले लें तो, तो यार देखो, कॉलेज वर्सेस ड्रॉप। देखिए, अगर आप एक ऐसा कॉलेज ज्वाइन कर लेते हैं जिससे आपको मतलब that is fine with you कि भाई इस कॉलेज के बाद मेरा प्लेसमेंट डिसेंट हो जाएगा और मेरी लाइफ डिसेंट हो जाएगी और मुझे आगे फॉर एग्जांपल यूपीएससी का प्रिपरेशन करना है या मुझे गेट का प्रिपरेशन करके आईआईटी में जाना है दोबारा से या कुछ अलग चीज़ करनी है, राइट। तो आप इस ऑप्शन को एक्सप्लोर कर सकते हो, क्योंकि बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका आईआईटी से या एनआईटी से या ट्रिपल IT से कोई खास लगाव नहीं है, एंड there are students जो नॉर्मल कॉलेज से या जो भी उनको बेस्ट कॉलेज मिले उसमें अच्छा करके लाइफ में आगे अच्छा कर पाते हैं। बस मैं एक ही क्वेश्चन आपसे पूछूँगा कि इमेजिन, अभी के अभी इमेजिन कर लो, इमेजिन करो जो भी एक्स वाई जेड कॉलेज आपको मिल रहा है और इमेजिन ड्रॉप करने के बाद आपको कोई कॉलेज मिल रहा है, क्या उनमें आपको फर्क दिख रहा है? Can you see it? अगर यहाँ पे आपको एक्स कॉलेज मिल रहा है और वहाँ पे आपको वाई कॉलेज मिल रहा है तो एक साल में कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला, देन यू शुड ड्रॉप. लेकिन अगर आपको एक्स और वाई कॉलेज में यानी ड्रॉप करने के बाद जो कॉलेज आपको मिल सकता है और जो यहाँ पे उनमें, समझ रहे हो ना, अगर कोई खास डिफरेंस फील नहीं हो रहा है then go for a college, right, and then आगे की लाइफ जियो अच्छे से, फिर से जेईई प्रिपरेशन करने की जरूरत ही क्या है, राइट। नाउ अब आप आई थिंक आपको क्लियर हो गया होगा कि आपको इस समय कौन सा कॉलेज मिल रहा है। तो आइदर कुछ स्टूडेंट्स कॉलेज में जाएँगे and that is also a good option, and बाकी सब स्टूडेंट्स जिनको अपने सपने पे एक बार और फाइट मारनी है, दे हैव टू ड्रॉप. अब ड्रॉप में चाहे सिंगल पहला हो या सेकंड हो या पार्शियल हो, सबसे बड़ा क्वेश्चन जो आपको खुद से पूछना चाहिए कि what is the plan which you have. भाई जो हमारे पास एक्स्ट्रा समय ड्रॉप करके हमें मिलता क्या है? एक्स्ट्रा समय मिलता है। एक्स्ट्रा समय में हम ऐसा क्या करेंगे जिससे हमारा परफॉर्मेंस बूस्ट हो जाएगा। अब बहुत सिंपल सी बात है कि भाई जब ड्रॉप करोगे तो सिलेबस कंप्लीशन तो दोबारा करना ही है, लेकिन सबसे खास बात यह है कि आपको आपके जो मॉक टेस्ट होने वाले हैं उन मॉक टेस्ट में स्कोर इंक्रीज करना है। जितना आपका मॉक टेस्ट में स्कोर इंक्रीज होगा उतना ही आपके सिलेक्शन के रैंक के चांसेस बढ़ते जाएँगे। अब पिछली बार भी आपने फाइट मारी थी, तो आपको आइडेंटिफाई करना है कि what is the mistakes या जो भी रीजंस हैं जिस कारण परेशानी हुई थी या उतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए थे। अगर वो मिस्टेक्स आपको पता नहीं होंगी तो आप इस बार भी वही गलतियां करोगे और एक्स्ट्रा समय से कोई खास फायदा नहीं होगा। तो आज ही पेन पेपर लेकर बैठें और आइडेंटिफाई करें what are the mistakes which you did in the last year, right. अगर वो लक बेस्ड है तो उनको एक बार छोड़ें, जो आपके कंट्रोल में थी जस्ट फोकस ऑन देम। अगर आप इस बार खुद से कमिट करते हैं कि मैं हार्डवर्क करूंगा, खुद से ट्रुथफुल रहूंगा और बिल्कुल भी लक्ष्य से दूर नहीं हटूंगा, पूर्ण फोकस से पढ़ाई करूंगा, then you can plan for drop. Either वो पहला है चाहे दूसरा है, it doesn't matter, है ना। तो यार अब मैं आपको एक चीज बताना चाहता हूं कि एज ए ड्रॉपर, जैसे मैंने भी एज अ ड्रॉपर ही आईआईटी के लिए तैयारी किया था, तो यार एज अ ड्रॉपर सबसे इंपॉर्टेंट डिसीजन होता है आपके लिए सही कोचिंग को चुनना। आपके लिए सही कोचिंग वो है जहां पे आपको पर्सनल गाइडेंस मिले और सही टीचर्स मिले, राइट। तो आपके लिए एक बहुत ही बड़ी न्यूज़ है ATP STAR kota टीम की तरफ से, वो आपके साथ मैं शेयर करना चाहता हूं। ATP STAR kota के राजीव गांधी नगर कैंपस में 16 अगस्त से 16 अगस्त से एकलव्य 2.0 एंड वॉरियर 2.0 बैच आ रहे हैं, ड्रॉपर बैचेस हैं। एकलव्य 2.0 JEE Main स्पेसिफिक है, warrior 2.0 JEE Main and advanced के लिए है। इन बैचेस में हम टोटल 100 स्टूडेंट्स को लेने वाले हैं, इसलिए हमने इन बैचेस का ओवरऑल नाम दिया है सुपर 100। अब इन 100 स्टूडेंट्स को हम सेलेक्ट क्यों कर रहे हैं, हम सभी को क्यों नहीं ले रहे हैं? यार उसका सिंपल रीजन ये है, मैं ये चाहता हूं कि जो भी स्टूडेंट ATP STAR में आए एडमिशन लेने और एडमिशन लेके जब एक साल के बाद जाए तो वो टॉप आईआईटीज या एनआईटीज, टॉप कॉलेजेस में उसका सिलेक्शन हो, एडमिशन हो। तो ये जो 100 स्टूडेंट्स इस इन बैचेस में आने वाले हैं, I will make sure that they do well. इसके लिए हमें सही कैंडिडेट, सही स्टूडेंट सेलेक्ट करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स इंटरनेट से इन्फ्लुएंस होके आ तो जाते हैं, एडमिशन भी ले लेते हैं, लेकिन वो अपने माँ बाप का पैसा और टाइम दोनों ही वेस्ट करते हैं जब वो क्लासेस सिंसियरली अटेंड नहीं करते। तो इसीलिए अब ये 100 स्टूडेंट्स का सिलेक्शन कैसे होगा यार? बहुत सारे स्टूडेंट पूछना चाह रहे होंगे सर मेरा कैसे होगा? तो यार सिंपली आपको क्या करना है, डिस्क्रिप्शन में एक फॉर्म दिया है, उस फॉर्म को ट्रुथफुली फिल करना है। उस फॉर्म को ढंग से फिल करना, उसके जो जवाब होंगे और आपका जो academic performance होगा, दोनों को कंबाइन करते हुए will see that you will be eligible for these batches और नॉट. आप 100 में आते हो कि नहीं आते हो, will see. For example मान लीजिए आप में से 500 स्टूडेंट्स इन बैचेस के लिए अप्लाई करते हैं या 1000 स्टूडेंट्स इस बैच के लिए अप्लाई करते हैं, हम 100 स्टूडेंट्स को इसमें सेलेक्ट करेंगे और बाकी 50 स्टूडेंट्स को या 100 स्टूडेंट्स को वेट लिस्ट पे रखेंगे।
ये अनाउंसमेंट जो है कि आप सेलेक्ट हो गए हैं या रिजेक्ट हो गए हैं या आप वेट लिस्टिंग में है, ये डिटेल हम थर्ड अगस्त को, 3 अगस्त को आपके जो मोबाइल नंबर है उस पर आपको इन्फॉर्म कर देंगे। और फिर उसके बाद आपको 5 से पहले, फिफ्थ ऑफ अगस्त से पहले अपना सीट बुक करना है। जो स्टूडेंट्स अपना एनरोलमेंट कर लेंगे उनका सीट कंफर्म हो जाएगा और जो नहीं करेंगे तो वो सीट वेट लिस्टेड कैंडिडेट्स को चली जाएगी। तो डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ फॉर्म ठीक से भरिएगा, ट्रूथफुली भरिएगा, बिकॉज वो डॉक्यूमेंट्स आपको सबमिट करने होंगे जब आप ATP STAR kota के राजीव गांधी नगर कैंपस में आएंगे। अगर वो डॉक्यूमेंट से मैच होता है तभी आपका एडमिशन कंफर्म होगा, राइट। तो इस Batch में खास बात यह है कि पूरी जो एक्सपर्ट मोस्ट एक्सपीरियंस टीचर्स हैं ATP STAR kota के, आप जानते हैं ऑलरेडी यूट्यूब पे सभी, those teachers will be there and few new and amazing experience teachers are with ATP STAR kota right now. जैसे फिजिक्स में अंकित जैन सर, जिनका 15 साल से भी ज्यादा का एक्सपीरियंस है, who was HOD at various top institutes of Kota, he has joined ATP Star, right? वो भी आपको इस Batch में पढ़ाने वाले हैं, राइट? तो ये Batch मतलब समझ जाइए कि आपका टॉप आईआईटीज एनआईटीज में हो जाएगा, बट हमें बहुत सिंसियर स्टूडेंट चाहिए, that's why fill the form carefully, okay? उसके बाद पार्शियल ड्रॉप की बात करते हैं। पार्शियल ड्रॉप नॉर्मली क्या होता है, उसमें कॉलेज के साथ साथ तैयारी करनी होती है एंड देयर आर स्टूडेंट्स जो पार्शियल ड्रॉप में भी अच्छा परफॉर्म कर लेते हैं। मेरे साथ एक फ्रेंड था, he was in DTU at that time, जो दिल्ली टेक्निकल यूनिवर्सिटी है, and he got into IIT Bombay, है ना। लेकिन उसके लिए उसको बहुत सारी छुट्टी लेनी पड़ रही थी, सेम ब्रेक भी लेना पड़ रहा था और बहुत मेहनत करनी पड़ी थी, तो सब नहीं कर पाते, लेकिन yes it is actually possible. Partial drop भी पॉसिबल है, लेकिन अगर आप में कॉन्फिडेंस है तो मेरा मानना है कि आप फुल फ्लेज ढंग से तैयारी कर लो। पार्शियल ड्रॉप में पैसा भी लगेगा, कॉलेज का भी लगेगा और आधी अधूरा मन इधर रहेगा उधर रहेगा। तो एक सीट को बचाने के लिए भाई अगर आपको कॉन्फिडेंस है कि इस साल आप मेहनत कर लोगे तो यार नेक्स्ट ईयर नेचुरली आपका परफॉर्मेंस बेटर होगा ही ना। तो भाई मेरा रिकमेंडेशन तो ये है कि पार्शियल ड्रॉप ज़्यादातर को सूट नहीं करता, but yes I have seen the people जो पार्शियल ड्रॉप करके भी अच्छा कर लेते हैं। तो जो आपको फील आए ना, जस्ट डू दैट, है ना। तो यहाँ पे अगर आप ड्रॉप करके तैयारी करना चाहते हैं दैट्स ऑल्सो फाइन, जो आपको फील आए। आई थिंक इस पर्टिकुलर वीडियो से आपको पता लग गया होगा कि भाई आपको करना क्या है। मैं आपको बता रहा हूं, जिस भी डिसीजन में आपको बेस्ट फील आए जस्ट मेक दैट राइट, क्योंकि देखिए कोई परफेक्ट डिसीजन नहीं होता है, है ना। ओवरऑल हमें ओवरऑल फील जिसमें बेस्ट आ रही है हमें वो डिसीजन लेना चाहिए and just Focus on that. वो डिसीजन लिया और फिर हम आगे बढ़े। बिकॉज मैंने देखा है मेरे बहुत सारे ऐसे फ्रेंड्स रहे हैं जिनको एवरेज कॉलेज में थे, नॉर्मल कॉलेज में थे, लेकिन बाद में उन्होंने लाइफ में बहुत मचाया। मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जो टॉप कॉलेजेस में गए, फिर बाद में बहुत अच्छा नहीं कर पाए, राइट। तो लाइफ में अपने को चिल रहने का है, मस्त रहने का है, आप बहुत अच्छा कर सकते हो। अच्छा, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट नहीं जाना चाह रहे होंगे कि सर ये बैचेस जो हैं ये ऑनलाइन नहीं चलेंगे क्या? ये बैचेस ऑनलाइन भी चलेंगे, ये बैचेस ऑनलाइन भी रन करने वाले हैं, ठीक है। तो जो स्टूडेंट्स ऑनलाइन में कोई लिमिट नहीं है सीट्स की, है ना, तो ऑनलाइन तो आप आ ही सकते हो, राइट। तो जो भी स्टूडेंट ATP STAR kota के Super 100 का हिस्सा बनना चाहता है, जिसमें सभी स्टूडेंट्स का IITs, NITs, top colleges में होगा, आई विल मेक श्योर कि आपका Selection हो। तो डिस्क्रिप्शन में जो फॉर्म दिया है उसको जरूर fill करें। 3 August को result आ जाएगा and then book your seat, okay. चलिए गाइज, मिलते हैं फिर, अ, नेक्स्ट पर्टिकुलर सेशन में, एंड कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपका डिसीजन क्या रहा। Love you all and take care.